Very good morning to all, welcome back to the channel. आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम लोग Dynamic Routing स्टार्ट करने वाले हैं। Dynamic Routing में आज हम लोग कवर करने वाले हैं RIP और OSPF, Routing Information Protocol और open shortest path first. RIP जो है वो एक डिस्टेंस वेक्टर प्रोटोकॉल है और OSPF जो है वो एक लिंक स्टेट प्रोटोकॉल है, ठीक है। OSPF जो है वो बहुत बड़ी टॉपिक है, बहुत बड़ी मतलब कि प्रोटोकॉल है, तो हम लोग उसका थ्योरी पार्ट नहीं कवर कर सकते हैं। तो हम लोग बेसिकली लैब के थ्रू देखेंगे कि Palo Alto पे RIP और OSPF कैसे काम करता है, ठीक है। एक चीज़ और ध्यान रखिए, RIP का वर्जन वन और टू होता है, तो वर्जन वन जो होता है वो Palo Alto पे सपोर्ट नहीं करता है। ये मैंने एक टोपोलॉजी बना रखा है, तो मैं आपको एक बार टोपोलॉजी एक्सप्लेन कर देता हूँ। बेसिकली ये मेरा इनसाइड नेटवर्क है, ये आउटसाइड नेटवर्क है, ठीक है। और ये जो है ये हमारा डीएमजी नेटवर्क है। यहाँ पे मैं RIP चलाऊंगा और यहाँ पे OSPF चलाऊंगा, ठीक है। ये जो पार्ट है इसमें OSPF चलेगा और इसमें RIP चलेगा, ठीक है। फिर कैसे हम लोग Palo Alto पे कॉन्फ़िगर करते हैं ये दोनों देखेंगे हम लोग कि ये जो है ये हमारा 11, 12 और 13 जो है ये लूप बैक है और ये मैंने एक सिस्टम कनेक्ट कर रखा है 15 के नेटवर्क पे, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग फिर इंटरनेट भी कनेक्ट करके देखेंगे। और ये जो डीएमजी है, डीएमजी में भी मैंने लूप बैक कॉन्फ़िगर कर रखा है 21, 22 और 23 का। यहाँ जो नेटवर्क चल रहा है वो 20 का नेटवर्क चल रहा है और ये, ये इनसाइड are और मतलब कि Palo Alto के बीच जो है वो 10 का नेटवर्क चल रहा है, ठीक है। यहाँ पे डॉट टू रहेगा और यहाँ पे हम लोग डॉट वन यूज करने वाले हैं, ठीक है। और फिर क्या करेंगे हम लोग, RIP और OSPF configure करने के बाद क्या करेंगे हम लोग, RIP का जो प्रीफिक्स है वो OSPF में रीडिस्ट्रीब्यूट कराएंगे कि कैसे हमारा जो RIP का प्रीफिक्स है वो यहाँ पे रिसीव हो रहा है, डीएमजी राउटर पे रिसीव हो रहा है कि नहीं। और फिर जो OSPF का प्रीफिक्स है उसको हम लोग रीडिस्ट्रीब्यूट कराएंगे हम लोग RIP में, तो ठीक है। इसमें हम लोग फिर क्या-क्या कवर हो जाएगा, तो इसमें हमारा RIP और OSPF तो कवर होगा ही होगा, साथ के साथ हमारा क्या कवर हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग रीडिस्ट्रीब्यूशन भी करा के देखेंगे RIP और OSPF के बीच में, ठीक है। और ये सब करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, फिर इसको इंटरनेट से कनेक्ट करा के दिखाएंगे कि कैसे हमारा इंटरनेट से कम्युनिकेट करता है ये नेटवर्क, वो करके देखेंगे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मैंने ऑलरेडी नेटवर्क स्टार्ट कर रखा है, I hope ये स्टार्ट हो गया होगा, देखते हैं एक बार। ये अभी पूरी तरह से स्टार्ट नहीं हुआ है, तब तक मैं क्या करता हूँ, ये राउटर कॉन्फ़िगर कर लेता हूँ, इनसाइड राउटर और डीएमजेड राउटर। I hope आप लोगों को राउटर पे RIP और OSPF configure करने आता होगा, नहीं आता है तो एक बार देख लीजिए। सबसे पहले तो मैं आईपी कॉन्फ़िगर करूंगा, उसके बाद फिर प्रोटोकॉल कॉन्फ़िगर करूंगा। साथ के साथ डीएमजेड राउटर भी स्टार्ट कर लेते हैं, दोनों राउटर पे एक साथ कॉन्फ़िगर करके ये कर देते हैं।
Config T, ये कंफ्यूजन कर रहा है, इसको मिनिमाइज कर लेते हैं। सबसे पहले होस्ट नेम क्या है हमारा? होस्ट नेम जो है इनसाइड are, ठीक है। Interface F zero by one, I P address यहाँ पे डॉट टू यूज हो रहा है, ठीक है, ten sorry dot one use हो रहा है, ten dot one dot one dot one, subnet mask two fifty five, two fifty five, two fifty five dot zero, ठीक है, no shut. F zero by zero configure कर लेते हैं। I P address fifteen dot one dot one dot one, two fifty five, two fifty five, two fifty five dot zero, no shut. ये जो हम लोगों ने लूप बैक बना रखा है 11 का, 12 का, 13 का, वो कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। Interface loop back one, IP address. एक चीज़ ध्यान रखिए, जब भी हम लोग logical interface loop back configure करते हैं तो वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है, उसको ऑफ करने का नो सेट करने की जरूरत नहीं रहती है, ठीक है। Eleven dot one dot one dot one, two fifty five dot two fifty five dot two fifty five dot zero, ठीक है। Loop back two, twelve, loop back three, thirteen. तो ये हमारा जो आईपी एड्रेस था वो कॉन्फ़िगर हो गया। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। सो आईपी इंटरफेस ब्रीफ, ये देखिए हमारा 15 का नेटवर्क आ गया, 10 का नेटवर्क आ गया, 11, 12 और 13 का नेटवर्क आ गया, ठीक है। तो आईपी एड्रेस हमारा कॉन्फ़िगर हो गया। अब आते हैं हम लोग डीएमजेड पे आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। कॉन्फ़िग टी, सबसे पहले इसका होस्ट नेम क्या है, डीएमजेड आर, ठीक है। Interface F zero by zero, IP address यहाँ पे क्या रहेगा हमारा डॉट वन रहेगा और यहाँ पे डॉट टू रहेगा, ठीक है। 20 का नेटवर्क चल रहा है, twenty dot one dot one dot one, two fifty five dot two fifty five dot two fifty five dot zero, ठीक है। No shut. Interface loop back one, IP address 21.1.1.1 255.255.255.0 loopback to IP address 22 dot loopback 3 IP address 23 dot ठीक है तो इस पे भी आप आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर हो गया, देख लेते हैं इसको। सो आईपी इंटरफेस ब्रीफ ठीक है, ये हमारा आईपी कॉन्फ़िगर हो गया, ये 20 का 21, 22, 23 का, ठीक है। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, जो हमारा इनसाइड है यहाँ पे RIP चलाने वाले हैं, ठीक है, और जो ये हमारा डीएमजेड है यहाँ पे OSPF चलाने वाले हैं। देखते हैं तब तक Palo Alto स्टार्ट हुआ है कि नहीं, क्योंकि वहाँ पे भी हमें इंटरफेस कॉन्फ़िगर करना है। I hope start हो गया होगा। Admin password admin at the rate one two three, admin at the rate one two three, ठीक है, पासवर्ड चेंज हो गया। इसमें क्या आईपी आया है वो देखने के लिए शो सिस्टम इन्फो चलाइएगा तो पता चल जाएगा। यहाँ पे देखिए कौन सा आईपी आया है, डॉट ट्वेंटी नाइन का आया है, ठीक है। तो मैं अभी Palo Alto एक्सेस कर लेता हूँ एक बार। H T T P S double back slash one ninety two dot one sixty eight dot one thirty six dot one twenty nine, ठीक है। स्टार्ट हो रहा है। Palo Alto पे हम लोग क्या क्या करने वाले हैं, सबसे पहले तो इंटरफेस, सबसे पहले जोन कॉन्फ़िगर करेंगे, क्योंकि जो भी आप एल थ्री इंटरफेस बनाओगे उस पर जोन असाइन करना ही पड़ेगा। फिर हम लोग क्या करेंगे, इंटरफेस कॉन्फ़िगर करेंगे। इंटरफेस में हम लोग क्या करेंगे, कुछ लॉजिकल इंटरफेस भी कॉन्फ़िगर करेंगे, ठीक है। वो किस लिए कि हम लोग देखेंगे कि मतलब कि हमारा राउटर से तो प्रीफिक्स आ रहा है, लेकिन यहाँ पे भी लॉजिकल इंटरफेस कॉन्फ़िगर करेंगे और उसको देखेंगे कि वो प्रीफिक्सेस हमारे RIP में और OSPF में हमारे राउटर पे रिसीव हो रहे हैं कि नहीं। तो इंटरफेस कॉन्फ़िगर करेंगे, इसके बाद क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे RIP कॉन्फ़िगर करेंगे, OSPF कॉन्फ़िगर करेंगे, ठीक है, मतलब कि राउटिंग कॉन्फ़िगर करेंगे बेसिकली आप बोल सकते हो, ठीक है। और जब हम लोग, चलिए वो बाद की बाद में कवर करेंगे, पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं Palo Alto का इंटरफेस कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। सबसे पहले सबसे पहले क्या बनाना था हमें, जोन बनाना था। तो जोन आपको पता है कि यहाँ से भी बना सकते हो और डायरेक्टली यहाँ पे कॉन्फ़िगर करते करते भी बना सकते हो। तो one by one, one by one कहाँ पे है हमारा, यहाँ पे है। इसमें क्या आएगा, टेन डॉट टू का नेटवर्क आएगा। क्या बना रहे हैं हम लोग, L three as L three configure कर रहे हैं, ठीक है। वर्चुअल राउटर कौन सा, हम लोग जो डिफॉल्ट वाला राउटर रहता है वही रखेंगे, उसी में हम लोग राउटिंग परफॉर्म करेंगे। आप अलग से भी बना सकते हो। जोन क्या, इनसाइड, ठीक है। आईपी एड्रेस क्या देने वाले हैं हम लोग इसको, ten dot one dot one dot two slash twenty four, ठीक है। यहाँ पे एक मैनेजमेंट प्रोफाइल भी कॉन्फ़िगर कर लेते हैं पिंग के लिए, क्योंकि बाय डिफॉल्ट पिंग अलाउ नहीं होता है इस पे, ठीक है। पिंग ओके, वो जस्ट चेक करने के लिए हम लोग कॉन्फ़िगर कर रहे हैं। तो ये इंटरफेस हम लोग का कॉन्फ़िगर हो गया। दूसरा वाला कौन सा है, one by three, one by three भी हम लोग कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। ये किससे बिलोंग करता है, डी एम जेड से। क्या बना रहे हैं हम लोग, एल थ्री इंटरफेस बना रहे हैं। वर्चुअल राउटर कौन सा हम लोग सेम राउटर में रखेंगे डिफॉल्ट वाले में, क्योंकि हम लोग को राउटिंग परफॉर्म करना है। जोन कौन सा, ये है हमारा डी एम जेड जोन, ठीक है। डी एम जेड में क्या होता है, मैक्सिमम सर्वर्स वगैरह कनेक्टेड होते हैं। तो मैं बेसिकली यहाँ पे सिर्फ लाइव ये कर रहा हूँ। जब हम लोग देखेंगे वो सब पार्ट, सिर्फ यहाँ पे राउटिंग के लिए हम लोग परफॉर्म कर रहे हैं। तो मैंने वहाँ पे लूप बैक प्रीफिक्सेस बना रखा है राउटर पे, वो सर्वर हम लोग कनेक्ट करके देखेंगे। जब हम लोग पूरी तरह से राउटिंग वगैरह कर लेंगे, जब हम लोग पॉलिसी बेस्ड ये करने लगेंगे, अब तब हम लोग वो देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे आईपी क्या रहेगा, ट्वेंटी के सीरीज में है तो ट्वेंटी डॉट टू आएगा, twenty dot one dot one dot two slash twenty four, ठीक है। यहाँ पे भी हम लोग मैनेजमेंट को अलाउ कर देते हैं, पिंग वाला जो बना रखे हैं, ताकि हम लोग जब बाद में टेस्ट करेंगे इसको। हाँ, लूप बैक एड्रेस मैं बना ले रहा हूँ दो तीन, यहाँ पे मान लो आप टेन मान लो, ये किसके लिए बना रहे हैं हम लोग, इस पे RIP टेस्ट करेंगे, ठीक है। वर्चुअल राउटर आप डिफ़ॉल्ट रखो, इसको किसमें रखो, इनसाइड में रखो, और इसको आईपी दे दो आप, टेन मत रखो, इसको क्या रखो, ट्वेंटी फाइव रखो, ठीक है। Twenty five dot twenty five dot twenty five dot twenty five slash twenty four, ठीक है। इस पर भी आप मैनेजमेंट चाहो तो अलाउ कर सकते हो और नहीं चाहो तो नहीं, मैं अलाउ कर दे रहा हूँ, ठीक है। ये RIP के लिए हम लोग कॉन्फ़िगर कर रहे हैं ट्वेंटी फाइव वाला। ओ सॉरी, ये हम लोग लॉजिकल कॉन्फ़िगर कर रहे हैं, ठीक है। तो आईपी जो होगा इस पे स्लैश थर्टी टू होगा, क्योंकि इस पे और तो आईपी हम लोग दे सकते नहीं है। तो ये लूप बैक ट्वेंटी फाइव मैंने एक कॉन्फ़िगर कर लिया, एक लूप बैक फिफ्टी कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। ये भी किसके लिए कॉन्फ़िगर कर रहे हैं, ये भी हम लोग RIP के लिए कॉन्फ़िगर कर रहे हैं। चेक करेंगे हम लोग कि हम लोगों का जैसे राउटिंग जो है उधर से लूप बैक एड्रेस प्रीफिक्सेस यहाँ पे रिसीव होंगे Palo Alto पे, तो Palo Alto के लूप बैक वहाँ पे रिसीव हो रहा है कि नहीं RIP में एडवर्टाइज करने के बाद। इसको क्या रखते हैं हम लोग, fifty dot fifty dot fifty dot fifty slash thirty two, ठीक है। यहाँ पे भी मैनेजमेंट अलाउ कर देते हैं, ये भी इसमें, इसको भी हम लोग कहाँ रखने वाले हैं, RIP में, ठीक है। लूप बैक फिफ्टी, अब लूप बैक एक सेवेंटी फाइव बना लेते हैं OSPF के लिए। इसको किसमें रखेंगे, OSPF के लिए हम लोग DMZ में रखेंगे। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे OSPF हम लोग DMZ में कॉन्फ़िगर कर रहे हैं। आईपी क्या दे देते हैं इसको, seventy five dot seventy five dot seventy five dot seventy five slash thirty two, ठीक है। पिंग अलाउ कर देते हैं इस पर, क्या है OSPF। और एक लूप बैक हंड्रेड कॉन्फ़िगर कर लेते हैं, वो भी हम लोग किसमें रखेंगे, OSPF के लिए रखेंगे। Default security zone DMZ, IP address क्या होगा, hundred dot hundred dot hundred dot hundred slash thirty two, ठीक है। तो ये हमारे चार लूप बैक कॉन्फ़िगर हो गए। अभी हमारा क्या क्या पार्ट कवर हो गया है, हम लोगों ने इस पे जो है रूट, ये जो इनसाइड राउटर है हम लोगों ने क्या किया कि अभी इनसाइड पे जो आईपी कॉन्फ़िगरेशन था वो कर लिया, डीएमजेड पे आईपी कॉन्फ़िगरेशन कर लिया, और Palo Alto पे क्या किया, इन दोनों इंटरफेस पे हम लोगों ने आईपी कॉन्फ़िगर कर लिया, ठीक है। ये पार्ट हम लोग बाद में देखने वाले हैं, इंटरनेट से कम्युनिकेशन वाला। तो बेसिकली हमारा आईपी कॉन्फ़िगरेशन सारे इंटरफेस पे हो गया है। तो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, सबसे पहले RIP अलाउ करके देखेंगे, ठीक है। तो आइए RIP अलाउ करके देखते हैं। Palo Alto पे क्या करते हैं, पहले ये एक बार कमिट हो जाने दीजिए, तब तक हम लोग क्या करते हैं, इनसाइड वाले पे RIP अलाउ कर देते हैं। राउटर RIP, ठीक है, वर्जन टू, ठीक है, no auto summary, by default auto summary allowed रहता है, तो नो ऑटो समरी, नहीं तो वो क्या कर देगा, समराइज करके भेजने लगेगा। अब हमें क्या क्या करना है यहाँ पे, कौन कौन से नेटवर्क एडवर्टाइज करने हैं हमें। सबसे पहले तो क्या, नेटवर्क 15.1.1.0, ठीक है, नेटवर्क 10 का करना है ना, 10 का, ये 10 का नेटवर्क, फिर 11 12 13 भी करना है, 11 12 13। तो हमने क्या किया कि राउटर पे RIP अलाउ कर दिया। अब हम लोग चलते हैं सो आईपी राउट, ठीक है। ये हमारा बेसिकली अभी देखिए कोई रूट रिसीव नहीं हो रहा है, ये कनेक्टेड है जो सारे वही इंटरफेस है हमारे टेन के, इलेवन के, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन के, सॉरी फिफ्टीन के। अब चलते हैं हम लोग Palo Alto पे, Palo Alto पे RIP अलाउ करते हैं, ठीक है। तो कैसे अलाउ करते हैं, हम लोग जाएंगे नेटवर्क में, नेटवर्क में जाके जाएंगे वर्चुअल राउटर में, ठीक है। वर्चुअल राउटर में ये हमारा डिफ़ॉल्ट राउट है, डिफ़ॉल्ट राउटर है जो मतलब वर्चुअल राउटर होता है। अब इसमें क्या करेंगे हम लोग, RIP में जाएंगे और RIP में क्या करना है, इनेबल करना है, ठीक है। एक चीज ध्यान दीजिएगा आप, ये किस लिए होता है, अगर आपको RIP के थ्रू कोई भी जो डिफ़ॉल्ट रूट है उसको लर्न कराना है तो इसको अनचेक कर दीजिएगा, और अगर कोई भी डिफ़ॉल्ट रूट रिसीव हो रहा है और उसको आपको RIP में लर्न नहीं कराना है तो उसको क्या कीजिएगा कि चेक आउट कर दीजिएगा, टिक मार्क कर दीजिएगा, ठीक है। तो अभी क्या है, अभी हमारे पास कोई डिफ़ॉल्ट रूट है नहीं, तो अभी इसको हम लोग ऐसे ही चेक मार्क कराने देते हैं, ठीक है। तो कॉन्फ़िगर करते हैं RIP हम लोग। RIP में कौन कौन सा इंटरफेस हम लोग अलाउ करने वाले हैं। सबसे पहला जो इंटरफेस है वन बाई वन, कौन सा, ये इनसाइड वाला, ठीक है, वन बाई वन।
कौन सा? ये वाला इंटरफेस हम लोग को RIP में ये करना है, एडवर्टाइज करना है, ठीक है। तो वन बाई वन ले लिया मैंने। ये ऑथेंटिकेशन प्रोफाइल और ये सब अभी आप ध्यान मत दीजिए, हम लोग बेसिक कॉन्फ़िगर कर रहे हैं, ठीक है। ये ऑथेंटिकेशन के लिए होता है। ये मोड में, मोड में भी आप देख सकते हो कौन कौन सा मोड होता है। आपको मतलब कि नॉर्मल रखना है, पैसिव रखना है, सेंड ओनली रखना है, आपको ये सब पता ही है। पैसिव, पैसिव किस लिए रखते हैं हम लोग इंटरफेस, क्या, क्योंकि वो क्या करे कि जो डायनेमिक रूट होते हैं, Dynamic Routing जो होते हैं, उसमें क्या होते हैं, कुछ मैसेजेस होते हैं जो हर एक मतलब कि पर्टिकुलर इंटरवल पे अपने नेबर को सेंड करते रहते हैं वो। तो अगर आप इसको पैसिव बना दीजिए तो वो मैसेजेस ये सेंड नहीं करेगा, ठीक है। सेंड ओनली कीजिएगा तो ये सिर्फ सेंड करेगा, रिसीव नहीं करेगा, उस टाइप से। तो हम लोग अभी उस पर ध्यान नहीं देते, हम लोग सिंपली क्या करते हैं, रूट कॉन्फ़िगर करते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर डिफॉल्ट रूट को आपको एडवर्टाइज करना है तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। फिलहाल हम लोग नहीं करना है, ओके करते हैं। वन बाई वन हम लोगों ने इंटरफेस ऐड कर लिया, ठीक है। और क्या क्या हम लोगों ने बना रखा था, चलिए पहले फिलहाल क्या करते हैं, एक ही इंटरफेस एडवर्टाइज करते हैं और देखते हैं वहाँ पे हमारे राउटिंग पे। देखिए एक चीज़ पहले देख लेते हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमें क्या टेन का, ट्वेंटी का, ट्वेंटी फाइव का, ये सब मतलब जो डायरेक्टली कनेक्टेड है वही रिसीव हो रहे हैं, ठीक है। हमें अभी क्या इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन और फिफ्टीन के रूट्स यहाँ पे रिसीव नहीं हो रहे हैं। ये सारे रूट्स, ये जो फिफ्टीन का रूट्स है, ये इलेवन का रूट है, ये सारे रिसीव नहीं हो रहे हैं। तो एक बार कॉन्फ़िगर करते हैं हम लोग, मतलब कि इसको कमिट करते हैं, देखते हैं कि वो सारे रूट्स आते हैं कि नहीं। कमिट हो ही चला है, हो गया कमिटमेंट। अब देखते हैं हमारा ये जो सारा ये जो इनसाइड का नेटवर्क है इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन और ये फिफ्टीन के नेटवर्क्स Palo Alto पे रिसीव हो रहे हैं कि नहीं। अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा था रिसीव नहीं हो रहे थे, अभी देखते हैं। इसको एक बार रिफ्रेश कर दिया मैंने, तो देखिए यहाँ पे आप देखिएगा तो सारे रूट्स हमें रिसीव होने लगे, ठीक है। ये देखिए मैं एक बार दिखा देता हूँ, ये देखिए 11 का रूट रिसीव हो रहा है। ये कहाँ से रिसीव हो रहा है आप ये फ्लैग से देख सकते हैं, ए आर, ठीक है। ए आर का मतलब क्या होता है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। ए का मतलब एक्टिव और आर का मतलब कहाँ गया, ये आर का मतलब RIP, ठीक है। मतलब कि ये एक्टिव है और ये जो रूट है ये हमें RIP से रिसीव हो रहा है, RIP प्रोटोकॉल से रिसीव हो रहा है, रिसीव हो रहा है, ठीक है। ट्वेल्व का नेटवर्क रिसीव हो रहा है, थर्टीन का नेटवर्क रिसीव हो रहा है, फिफ्टीन का नेटवर्क रिसीव हो रहा है। ये चारों के चारों जो है हमारे कहाँ से रिसीव हो रहे हैं, RIP से रिसीव हो रहा है, ठीक है। बट एक चीज देखिए, हाँ ये ठीक है। अभी हम लोग चेक करते हैं कि ये जो हम लोगों ने बनाया था 50 और 25 का ये जो लूप बैक बनाया था हम लोगों ने Palo Alto पे, वो हमें रिसीव हो रहा है कि नहीं राउटर पे, ठीक है। तो राउटर पे चलते हैं, इनसाइड पे शो आईपी राउट, ठीक है। तो देखिए अभी हमें रिसीव नहीं हो रहा है, ठीक है। आप देख रहे हैं 25 और 50, आ, 50 का जो सब परफिक्स है वो हमें रिसीव नहीं हो रहा है अभी राउटर पे। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें उन इंटरफेस पे भी RIP एडवर्टाइज करना पड़ेगा। तो आइए करते हैं और करके देखते हैं कि हमारा वो रूट राउटर पे रिसीव हो रहा है कि नहीं। चलते हैं RIP में चलते हैं। कौन कौन सा एडवर्टाइज करना था हमें, 25, ठीक है, और इसके बाद कौन सा, 50। ये दोनों को करते हैं एक बार कमिट, कमिट करके देखते हैं कि हमें ये दोनों रूट यहाँ पे रिसीव हो रहे हैं कि नहीं। मैं एक स्नैप ले लेता हूँ कि हम लोग कंपेयर करेंगे। ये पहले का है, ठीक है, और अभी कॉन्फ़िगर होने के बाद, अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पैसिव मोड सपोर्ट करेगा तो हम लोग पैसिव मोड में कर देते हैं, यहाँ से नहीं, आप जाइए वर्चुअल राउटर में, हम लोग चलते हैं RIP में। अभी कमिट हो जाने दीजिए, फिर हम लोग देखते हैं कि ये जो राउट है वो हमें रिसीव हो रहा है कि नहीं उस पर। कमिट हो गया और देखिए अभी तक हमें मतलब कि वो जो 25 और 50 के प्रीफिक्सेस हैं वो रिसीव नहीं हो रहे थे। अभी एक बार फिर से चेक करते हैं हम लोग। तो देखिए ये 50 के और 25 के रूट आ गए ना, रिसीव हो गए ना। ये किससे रिसीव हो रहा है, आर, आर से रिसीव हो रहा है, ठीक है। आर का मतलब क्या होता है मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे भी। आर का मतलब RIP, ठीक है।
तो ये तो हो गया हमारा RIP. अब देखते हैं हम लोग क्या, अब OSPF का पार्ट देखते हैं। OSPF का पार्ट में हम लोग को क्या करना है, OSPF में देखिए ये जो पार्ट है ये हमारा पार्ट है OSPF में। इस इंटरफेस को हम लोग OSPF में एडवर्टाइज करेंगे और इस इंटरफेस को और ये जो लूप बैक एड्रेस है इसको, और इसके अलावे ये जो हम लोगों ने जो दो लूप बैक बना रखे हैं 75 और 100 OSPF के, उसको भी एडवर्टाइज करेंगे, ठीक है। और उसको एडवर्टाइज करके देखते हैं। तो आइए कॉन्फ़िगर करते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, राउटर पे कॉन्फ़िगर करते हैं, ठीक है, DMZ पे। Config T router OSPF 100, ठीक है। नेटवर्क कौन सा लेना है नेटवर्क आपको, 20 का 20.1.1.0। और यहाँ पे क्या यूज होता है, वाइल्ड कार्ड मास्क यूज होता है, ठीक है। तो वाइल्ड कार्ड मास्क क्या होता है, opposite to the subnet mask, मतलब कि सबनेट मास्क हमारा था 255, 255, 255, 0, तो यहाँ पे वाइल्ड कार्ड क्या हो जाएगा, 0.0.0.255, ठीक है। इसके बाद क्या आ जाएगा, एरिया, एरिया हम लोग क्या रखते हैं, 0, ठीक है। तो ये हमारा हो गया 20 का नेटवर्क। अभी हम क्या कर देते हैं, 21 का नेटवर्क एडवर्टाइज करते हैं, 22 का नेटवर्क एडवर्टाइज करते हैं, 23 का नेटवर्क एडवर्टाइज करते हैं। तो ये हमने राउटर पे OSPF इनेबल कर दिया, सारे नेटवर्क एडवर्टाइज कर दिए। अब चलते हैं हम लोग Palo Alto पे। Palo Alto पे कहाँ जाएंगे हम लोग, जो हमारा वर्चुअल राउटर है इसमें जाएंगे, डिफ़ॉल्ट रूट में जाएंगे। डिफ़ॉल्ट रूट नहीं, डिफ़ॉल्ट जो ये डिफ़ॉल्ट का जो लॉजिकल राउटर है Palo Alto का, उसमें जाएंगे राउटिंग के लिए। OSPF में जाएंगे। क्या करना है हमें सबसे पहले, ये देखिए यहाँ पे कुछ पार्ट्स होते हैं वो ध्यान देने वाले होते हैं। अगर आपको कोई डिफ़ॉल्ट रूट इसमें लर्न कराना है तो इसको अनचेक कर दीजिएगा, अदरवाइज चेक रखिएगा। हमको क्या करना है कि डिफ़ॉल्ट यहाँ पे क्या करना है, OSPF इनेबल करना है, तो इसको क्या करेंगे हम लोग, चेक करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, इनेबल करना है। राउटर आईडी आपको पता है, मैं यहाँ पे क्या दे दे रहा हूँ, one dot one dot one dot one दे दे रहा हूँ, ठीक है। कौन कौन से एरिया आईडी क्या रहेगा, zero dot zero dot zero dot zero, ठीक है। और इसमें इंटरफेस कौन कौन से हमें एडवर्टाइज करने हैं, तो सबसे पहले कौन सा, वन बाई थ्री, कौन सा, वन बाई थ्री, ठीक है, वन बाई थ्री ले लिया। ये सब पार्ट आप छोड़ दो अभी, ये पैसिव वाला आपको पता ही है, ये टाइमर्स हैं, ठीक है। और इसमें ये लिंक टाइप, लिंक टाइप आपको मतलब कि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं कवर कर देता हूँ इसको।
लिंक टाइप क्या होता है Palo Alto में, सॉरी OSPF में आपको पता है ब्रॉडकास्ट, ये पॉइंट टू पॉइंट, ये पॉइंट टू मल्टी पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ पे तीन तरह के ये सपोर्ट करते हैं। तो आइए हम लोग करते हैं, इसको कॉन्फ़िगर करते हैं। हम लोग क्या जो ब्रॉडकास्ट है ब्रॉडकास्ट ही रहने देंगे, ठीक है, ओके। और कौन कौन सा अभी क्या करते हैं, अभी फिलहाल इसी को सिर्फ कॉन्फ़िगर करते हैं, फिर सेकेंड वाले को बाद में एडवर्टाइज करेंगे। कमिट। अभी देखिए एक चीज यहाँ पे, यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे हमें 21, 22 और 23 के नेटवर्क्स रिसीव नहीं हो रहे हैं। देख रहे हैं ये 10 का है, ये सारे 10 के हैं, ये 11, 12, 13, 15, 20, 25 और 50, ये सारे मतलब कि इस पे डायरेक्टली कनेक्टेड है। और ये सारे कहाँ से आ रहे हैं, ये भी डायरेक्टली कनेक्टेड है, और ये आ रहे हैं जो आ रहे हैं ये RIP के थ्रू आ रहे हैं। मतलब कि अभी हमें 22, 23 और 21 रिसीव नहीं हो रहा है, ठीक है। तो हमने कमिट कर दिया है, ये कमिट हो जाने दीजिए, कमिट हो गया। अभी एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं और तब चेक करते हैं हमें 21, 22 वाला रिसीव हो रहा है कि नहीं। मोड में जाएंगे, अब देखिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नहीं था ना 21 का। अब फिर से मैं एक स्नैप ले लेता हूँ। अभी देखिए हमें 21 का जो प्रीफिक्स है वो रिसीव हो रहा है। किससे रिसीव हो रहा है? ए ओ आई, ए ओ आई, ठीक है। ए का मतलब क्या है? एक्टिव है। ओ का मतलब क्या है? OSPF है, ठीक है। और आई का मतलब ओ आई मतलब OSPF intra area, ये देखिए, ठीक है। तो ये कहाँ से आ रहे हैं? ये 21, 22 और 23, ये तीनों जो आ रहे हैं प्रीफिक्स, ये कहाँ से आ रहे हैं? OSPF से आ रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा OSPF part. हाँ, इस पे हम लोगों ने दो और इंटरफेस बना रखे थे, वो लॉजिकल इंटरफेस 75 का लूप बैक और 100 का लूप बैक, तो वो यहाँ पे रिसीव हो रहा है कि नहीं वो देखते हैं हम लोग राउटर पे। ये देखिए नेबरशिप भी अप आ गया था, तभी तो हमारा राउटर मतलब कि रूट वहाँ पे रिसीव हो रहा था। अब देखते हैं शो आईपी राउट, नहीं रिसीव हो रहा है ना 75 और 100 का, तो अभी देखते हैं उसको एडवर्टाइज करते हैं। इसमें गए, OSPF में गए, इसमें गए और फिर इंटरफेस में गए, और इंटरफेस में क्या करेंगे हम लोग, किसको किसको एडवर्टाइज कर देंगे, ये 75 वाले को, ठीक है, और दूसरा कौन सा है 100 वाले को। इसको कमिट करते हैं, कमिट करके देखते हैं कि राउटर पे रिसीव हो रहा है कि नहीं 75 और 100 का नेटवर्क।
इसमें भी पैसिव मोड ही, ये एक्चुअली वी एम वेयर हम लोग मतलब कि virtual router Palo Alto use कर रहे हैं, तो इसमें भी ये पैसिव ही सपोर्ट करेगा, तो कोई नहीं, हम लोग पैसिव कर देते हैं। हमें तो देखना है कि रूट रिसीव हो रहा है कि नहीं। ये एक बार कमिट हो जाने दीजिए। अभी देखिए, अभी हमें 75 और 100 के नेटवर्क यहाँ रिसीव नहीं हो रहे थे। ये एक बार कमिट हो जाता है, फिर देखते हैं हम लोग। कमिट हो गया है ये ऑलरेडी, तो चेक करते हैं एक बार हमें रिसीव हो रहा है कि नहीं। तो देखिए हमें 100 का नेटवर्क तो रिसीव हो गया। किससे रिसीव हो रहा है? ओ से रिसीव हो रहा है। ओ का मतलब क्या है, यहाँ पे देख लीजिए, OSPF, ठीक है। 75 का भी नेटवर्क रिसीव हो रहा है, किससे रिसीव हो रहा है? ओ से रिसीव हो रहा है। ओ का मतलब क्या है? OSPF है, ठीक है। तो ये तो हमारा हो गया OSPF और RIP कॉन्फ़िगरेशन हम लोग कैसे करते हैं Palo Alto पे। बट अभी हमें इसमें एक चीज और कवर करना है, ठीक है। वो क्या है, यहाँ का जो प्रीफिक्स है ये मतलब कि हमें Palo Alto पे रिसीव हो रहा है, Palo Alto का राउटर पे रिसीव हो रहा है, ठीक है। बट और यहाँ का जो है वो मतलब OSPF में एडवर्टाइज्ड है और OSPF में मतलब कि Palo Alto पे भी रिसीव हो रहा है और फिर हमारा राउटर पे भी रिसीव हो रहा है। बट ये 11 के प्रीफिक्स जो है ये हमें यहाँ पे DMZ router पे नहीं रिसीव हो रहा है, और जो 21 के प्रीफिक्स है वो हमें इनसाइड राउटर पे रिसीव नहीं हो रहा है। तो अभी हम लोग क्या परफॉर्म करने वाले हैं, रीडिस्ट्रीब्यूशन परफॉर्म करने वाले हैं कि कैसे हम लोग क्या करते हैं OSPF को हम लोग RIP में रीडिस्ट्रीब्यूट कराएँगे और कैसे हम लोग RIP को OSPF में रीडिस्ट्रीब्यूट कराएँगे, ठीक है। ये पार्ट हम लोग नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, तो मैं इसको दो पार्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये OSPF का कॉन्फ़िगरेशन कैसे होता है और RIP का कॉन्फ़िगरेशन कैसे होता है ये तो क्लियर हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करेंगे, ठीक है।